देखो, किसी लड़की को अगर लेटर लिखना होता तो आप लिख देते हो, बहुत तरीके बताते हैं, बट ये तरीका उनसे कुछ अलग है, ये तरीका बताने का उनसे कुछ अलग है, ये फॉर्मेट कुछ अलग है। इस बार Term 2 एक नए प्रोसीजर के हिसाब से किया जा रहा है। तो Term 2 में कैसे, hello everyone, welcome back to Educate India, this is Prateek. तो फाइनली आपके लिए ला दिया हूं मैं लेटर कैसे लिखा जाता है। और यार कहीं ना कहीं आप एग्जाम हॉल में जब जाते हो तो सारी चीजें याद रहती हैं बट भूल जाते हो। इसमें एक ऐसा तरीका जो मैं आपको बताने वाला हूँ, एक ऐसा अट्रैक्टिव टाइप मैं बताने वाला हूँ जिस हिसाब से फॉर्मल लेटर तुम लिख पाओगे, क्योंकि Term 2 Exam में फॉर्मल लेटर आने वाला है और तुम्हारा जो मार्क्स है फॉर्मल लेटर का वो हंड्रेड परसेंट कवर होने वाला है। आप कहोगे भैया इसमें एक मार्क्स भी नहीं कटेंगे? जी हाँ, इसमें एक मार्क्स भी तुम्हारे नहीं कटने वाले। बट क्या करना है, वीडियो को स्किप नहीं करना, वीडियो को एंड तक देखना है, क्योंकि इस वीडियो में मैंने पूरा फॉर्मेट बता रखा है। लोग बहुत तरीके बताते हैं बट ये तरीका उनसे कुछ अलग है, ये तरीका बताने का उनसे कुछ अलग है, ये फॉर्मेट कुछ अलग है। इस बार Term 2 एक नए प्रोसीजर के हिसाब से किया जा रहा है। तो Term 2 में कैसे करना है और एग्जामिनर को कैसे मनमुग्ध करना है, मोहित करना है, वो मैं बताने वाला हूँ इस वीडियो में। तो पूरा मार्क्स नहीं कटने वाला। चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, कर दिया तब मैं आपको फेस दिखाता हूँ। So hello everyone, welcome back to Educate India, this is Prateek. कैसे हैं आप लोग? I hope आप एकदम बढ़िया होंगे। तो बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स वगैरह आ रहे थे, भैया फॉर्मल लेटर बता दो आखिरकार लेटर कैसे लिखा जाता है। कुछ लेटर कहते हैं, कुछ लेटर कहते हैं, तो लेटर नहीं कहना हमें, लेटर कहना। तो लेटर लिखने का बहुत ही बढ़िया प्रोसीजर और बहुत ही आसान भाषा में मैं तुम्हें समझाने वाला हूँ। कई लोग होंगे लेटर ला के यूट्यूब पे बनाने वाले, लेटर बनाने वाले, लेटर के वीडियोस आप लोगों को मिले ना मिलेंगी, बट इस वीडियो में उससे क्या अलग है मैं वो आपको समझाने वाला हूँ, प्रैक्टिकली बताने वाला हूँ। तो एजुकेट इंडिया पे नए हो सब्सक्राइब मार सकते हो, यहाँ पे आपके लिए नोट्स वगैरह PYQs वगैरह हम टेलीग्राम पे अपलोड करते रहते हैं, तो go and join Telegram channel जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। Telegram Channel आप जरूर ज्वाइन कर लेना, ठीक है। चलो बढ़िया बच्चा, आओ मूव करते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे। नेक्स्ट स्लाइड आपका क्या कहता है, how many types of letter. सबसे बढ़िया यार, लेटर से, लेटर को लिखने से पहले देखो, किसी लड़की को अगर लेटर लिखना होता तो आप लिख देते हो। कोई मान लो किसी को तुम्हें क्या करना है, आ, जैसे होता है ना पटाना, इन द सेंस कि तुम्हें उस लड़की को पटाना है, तो तुम कोई लेटर लिखते हो या उसके साइकिल जाती है, डोलची वाली साइकिल रहती है तो उसमें नंबर डाल देते हो। तो there are many types of way. तो ले, वो लेटर और इस लेटर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है यार, उस लेटर और इस लेटर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो लड़कियों को लेटर नहीं लिखना है, यहाँ पे तुम्हारे एग्जामिनर को लेटर दिखाना है लिख के, एग्जामिनर को। तो उसका प्रोसीजर और इसके प्रोसीजर में बहुत ज़्यादा डिफरेंस है। तो how many types of letter, letter दो प्रकार के होते हैं, एक तो होता है फॉर्मल लेटर, एक होता है इनफॉर्मल लेटर। फॉर्मल लेटर का क्या कार्य होता है वो हम जानेंगे, सॉरी फॉर्मल लेटर का क्या कार्य होता है, वर्क क्या होता है फॉर्मल लेटर का, वो हम जानने की कोशिश करेंगे। इनफॉर्मल लेटर से हमें कोई मतलब नहीं है, इसको तुम क्या करो अभी के लिए नेगलेक्ट कर दो, अभी के लिए नेगलेक्ट कर दो। इन फ्यूचर की मैं बात नहीं करता कि इलेवंथ में मूव करोगे, ट्वेल्थ में मूव करोगे तो क्या होगा, बट अभी के लिए तुम्हें इनफॉर्मल लेटर को नेगलेक्ट करना पड़ेगा और फॉर्मल लेटर को हंड्रेड परसेंट प्रायोरिटी के साथ तुम्हें ध्यान देना पड़ेगा, ठीक है। चलो मूव करते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। Format of formal letter. Formal letter लिखा किसे जाता है? फॉर्मल लेटर, अब तुम कहोगे भैया गर्लफ्रेंड को लिखा जाता है, तुम कहोगे भैया पापा को लिख देते हैं लेटर, तो वो क्राइटेरिया कुछ अलग है। Formal Letter जो लिखा जाता है वो राइट टू कलेक्टर को लिख सकते हो, राइट टू एडिटर को लिख सकते हो, राइट टू मैनेजर को लिख सकते हो, राइट टू डायरेक्टर। तो ऐसे कई चीज़ आ जाएंगे। तो इन लोगों के प्रोस्पेक्टिव से फॉर ओन यार कोई परेशानी है आपको तो वहाँ पे आप Formal Letter लिख के आते हो, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ठीक है, कलेक्टर, एडिटर, मैनेजर, डायरेक्टर। हम बात करते हैं Formal Letter कैसे लिखना है। जैसे आप Formal Letter लिखे तो लिखे कैसे और किसे लिखना चाहिए, क्या होना चाहिए। सपोज करो आप अपने सेल्फ स्टडी रूम में, जो भी आपका रूम है और जो आप अपना रूम सजा वगैरह रखे हो, वहाँ पे डेली बेसिस पे आप रात में पढ़ते रहते हो। रात्रि का समय बहुत ही ज़्यादा अट्रैक्टिव और मतलब उससे तुम समझ रहे हो, जैसे कि आप बहुत अच्छी तरीके से पढ़ पाते हो, फील अच्छा आता है। और एक दिन तुमने जज किया कि बगल वाले घर में डीजे बज रहा है, लाउड स्पीकर लाउड स्पीकर बज रहा है। फिर नेक्स्ट डे भी तुमने सर्च किया कि लाउड स्पीकर बज रहा है, फिर लाउड स्पीकर बजा रहा है। तो लगभग एक हफ्ते से इनका प्रोसीजर ये चल रहा है। तो तुम्हें गुस्सा आई, तुमने एक दिन यूपी पुलिस को फोन किया 112 नंबर पे, फिर वहां पे पुलिस आई, फिर बंद कराई। तो रोज रोज का प्रोसीजर तो ये नहीं ना होगा यार, ये परेशान कर दिए। तो तुम्हें क्या करना है, लाउड स्पीकर बैन कराने के लिए तुम्हें लेटर लिखना है। तो उसका प्रोसीजर क्या होगा मैं आपको इसमें बताने वाला हूँ, ठीक है। लाउड स्पीकर बैन करने के लिए तुम्हें उसका प्रोसीजर क्या होगा वो Formal Letter में आएगा, उस Formal Letter को कैसे लिखना है वो मैं तुम्हें बताने वाला हूँ। चलो ये देखो किस प्रकार से लिखना है। प्रोसीजर क्या होता है, पहले तुम्हें क्या डालना है, एड्रेस डालना है। किसका एड्रेस डालना है, एड्रेस तुम्हें डालना है सेंडर एड्रेस। सेंडर एड्रेस मतलब भेजना कहाँ है तुम्हें, ठीक है, उनका एड्रेस डालना है। तो उनका एड्रेस डालोगे, इसका मतलब नहीं कि यहाँ पे जो एड्रेस है ये एड्रेस ही लिख दोगे। एड्रेस की जगह पे सेंडर का एड्रेस क्या है, न्यू दिल्ली, तो यहाँ पे तुम न्यू दिल्ली लिख दोगे वन बाई टू, ऐसे प्रोसीजर होता है ना। तो पहले एड्रेस डालोगे, फिर उसके बाद तुम्हें एक लाइन का गैप करना है। एक लाइन का गैप करने के बाद फिर तुम्हें डेट डालनी है। क्या डालनी है, डेट डालनी है। और डेट डालने का भी प्रोसीजर होता है। कुछ लोग आएंगे लिख देंगे चौदह जीरो एक दो हज़ार बाईस, ठीक है। फिर कुछ लोग आएंगे बारह जीरो दो दो हज़ार बाईस, ऐसे लिख देते हैं। बट इसका प्रोसीजर क्या होता है मैं आपको बताने वाला हूँ कि डेट लिखने का प्रोसीजर क्या होता है। सिंपली यहाँ पे तुमने सेंडर एड्रेस डाला, एक लाइन तुमने लीव किया, ठीक है। फिर नेक्स्ट लाइन में तुम्हें क्या लिखना है, डेट लिखनी है। तो डेट लिखने का प्रोसीजर एक ये होता है, जैसे सपोज करो कि आज कौन सा दिन है, आज है आपका, हमारे हिसाब से, मैं अपने हिसाब से सोच रहा हूँ, दो तारीख है, तीसरा महीना है, 2022 है, ठीक है। अब मैंने ऐसे डेट डाल दिया, तो ये भी प्रोसीजर गलत होता है, ये भी प्रोसीजर गलत होता है। लिखा तो लिखा कैसे जाता है मैं आपको बताने वाला हूँ। जैसे आज हो गया दो, आज क्या हो गया दो, तो यहाँ पे डाल दोगे दो, फिर यहाँ पे हो जाएगा दो मार्च 2022, ठीक, दो मार्च 2022। ये होता है डेट का प्रोसीजर। इसी में मार्क्स करते हैं, इसमें इसी में मार्क्स करते हैं। देखो फिर से मैं आपको फिर से वही चीज़ समझाने वाला हूं कि पहले क्या लिखना है भाई तुम्हें, पहले लिखना है एड्रेस। क्या डालना है, पहले तुम्हें एड्रेस डालोगे, जो भी सेंटर का एड्रेस होगा, न्यू दिल्ली जो भी है, न्यू दिल्ली जो कुछ भी है। उसके बाद एक लाइन लीव करोगे, फिर यहाँ पे तुम क्या डालोगे, डेट डालोगे। डेट का प्रोसीजर तुम जानते हो, यहाँ पे मैंने बताया था, जैसे कि दो मार्च, दो मार्च दो हज़ार बाईस, ऐसे तुम्हें डेट डालने हैं, ठीक है, ऐसे तुम्हें डेट डालने हैं। फिर यहाँ पे एक लाइन तुम्हें फिर से लीव करना है, फिर नेक्स्ट लाइन से तुम्हें क्या करना है, यहाँ पे रखना है टू। क्या रखना है, टू। प्रोसीजर देखो, टू, उसके बाद उसके नीचे से सेम पिंच से सेम स्टेट से to the collector, to the collector, जिसे भी लिख रहे हो तुम, कलेक्टर को लिख रहे हो, मैनेजर को लिख रहे हो, एडिटर को लिख रहे हो, किसे भी लिख रहे हो, वहां पे वो प्रोसीजर उसका होगा। फिर उसके बाद, फिर उसके बाद एड्रेस, उसके बाद फिर से तुम्हें एड्रेस डालना है। किसका एड्रेस, कलेक्टर का एड्रेस। कलेक्टर का एड्रेस कहाँ पे है, ठीक है, उसका एड्रेस उस किस जिले से बिलोंग करता है, तो उसका एड्रेस डालोगे। किसका एड्रेस, कलेक्टर का एड्रेस, कलेक्टर का एड्रेस। ऐसे तुम्हें याद रहेगा कि मैं बताना क्या चाहता हूँ। बहुत ही बेसिक से मैं समझा रहा हूँ, इतना बेसिक से कोई नहीं समझाने वाला, ठीक है। कलेक्टर का एड्रेस, उसके बाद सब्जेक्ट क्या है, यहाँ पे फिर उसके नीचे वाले लाइन से यहाँ पे तुम डालोगे सब्जेक्ट। अब सब्जेक्ट में तुम्हें क्या लिखना है, जैसे कि तुम परेशान हो लाउड स्पीकर से, तो यहाँ पे लिख दोगे ban the loud speaker, ban the loud speaker. यहाँ पे तुमने एड्रेस डाला, किसका एड्रेस डालना है भाई, कलेक्टर का एड्रेस यहाँ पे डाल दोगे। फिर यहाँ पे सब्जेक्ट में क्या लिख दोगे, ban the loud speaker. Next procedure क्या कहता है, फिर तुम एक लाइन छोड़ोगे, फिर नेक्स्ट लाइन से क्या लिखोगे, रेस्पेक्टेड सर, रेस्पेक्टेड सर। फिर यहाँ पे वो कॉमा होता है बहुत, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट होता है, जो कि एग्जामिनर को मनमुग्ध कर देता है। और यही कॉमा, यही जो प्रोसीजर मैं आपको बता रहा हूँ, यही प्रोसीजर तुम्हारे फॉर्मल लेटर को बहुत ही अच्छी तरीके से प्रोसीड करा पाएंगे और अच्छे मार्क्स दिला पाएंगे, याद रखना तुम, ठीक है। अब यहाँ पे जो नीचे वाली लाइन लिखी जाती है यार, नीचे वाली लाइन कुछ इस प्रकार से लिखने हैं कि ताकि वो थोड़ा सा इंपैक्ट पड़े और थोड़ा सा वो देखे, तो इस पे जब इस, इस लाइन पे उसका निगाह जाए एग्जामिनर को, तो अच्छे मार्क्स दे पाए। देखो तुम्हें तो एग्जैक्टली में तो लिखना तो है नहीं किसी एडिटर को, किसी राइटर को, रियली में तो लिखना नहीं है, एग्जामिनर को मनमुग्ध करना है। तो किस तरीके से एग्जामिनर मनमुग्ध हो सकता है, मैं वो प्रोसीजर बता रहा हूँ। फिर यहाँ पे क्या लिखोगे, जैसे लिख दो ये तुम I would like to draw your attention, ठीक है, I would like to draw your attention. फिर उसके बाद जो भी प्रोसेस है कि I am so disturb, ये स्टडी करने में प्रॉब्लम होती है, ये होती है, ये होती है, वो होता है प्रॉब्लम, जो भी प्रॉब्लम है उस हिसाब से तुम यहाँ पे उसका प्रोसीजर डाल दोगे, ठीक है। फिर लास्ट लाइन में तुम्हें क्या लिखना पड़ता है वो मैं बताने वाला। लास्ट लाइन में तुम्हें क्या लिखना पड़ता है, जैसे अब यहाँ पे लिख दिया तुम I would like to draw your attention, ठीक है। अब जब जैसे कि तुम्हें एंडिंग करना है, इन पॉइंट्स जो प्रॉब्लम्स है उनकी एंडिंग करना है, तो एक लाइन लिखे, दो लाइन लिखो, फिर इसमें क्या लिखोगे लास्ट वाले में, I shall be thankful to you, I shall be thankful to you. जो मैं लिख रहा हूं अगर ये भी लिख कर आ गए ना भाई, तो बहुत ही बढ़िया मार्क्स तुम पा जाओगे। यहाँ पे फुल स्टॉप कर देना, ठीक है, यहाँ पे फुल स्टॉप कर देना। और किन किन चीजों का ध्यान देना है वो भी मैं बता लूंगा। I shall be thankful to you. अब यहाँ पे जैसे फिर उसके नीचे वाला, मतलब मान लो यार मैं तो यहाँ पे लिख रहा हूँ, फिर उसके नीचे वाला क्या होगा, your sincerely, योर सिंसियरली, फिर यहाँ पे तुम्हारा नाम, योर नेम मतलब तुम्हारा नाम, यहाँ पे योर ओबीडिएंटली हो गया, योर सिंसियरली हो गया, I shall be grateful to you, ठीक है, I I shall be obligation to you. तो there are many types of sentences, but हमें जो अच्छा लगता है I shall be thankful to you, इसका प्रोसीजर ये होगा, योर सिंसियरली योर नेम, फिर वहाँ पे जो भी चीज़ें होंगी उसका सिग्नेचर वगैरह डाल दोगे तो वो आपका फॉर्मल लेटर में आ जाएगा। अब बात यहाँ पे ये उठता है कि किन बातों को ध्यान में रखना चाहिए। यहाँ पे एड्रेस, ये देख रहे हो प्रोसीजर मैंने पूरा एक लाइन में लिख रखा है, पूरा एक लाइन में, ये चीज़ बहुत ज़्यादा मायने रखती है। अब तुमने यहाँ पे जो न्यू दिल्ली है इसको तुमने यहाँ रखा, डेट को तुमने यहाँ रखा, डेट को तुमने यहाँ बाहर रख दिया, टू को अंदर कर दिया, तो ये गलत इंपैक्ट पड़ता है। ये जो प्रोसीजर है, जो पहला लेटर जो स्टार्ट होता है यार पूरे ग्राफ में, पूरे लाइन में, वो एक लाइन में होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पे जो ये है ना, तो कहाँ रेस्पेक्टेड सर के बाद कॉमा बहुत ज़्यादा जरूरी है, और यहाँ पे फुल स्टॉप बहुत जरूरी है, और ये सब चीज़ें थोड़ा सा ध्यान रखा करो। डेट लिखने का ये तरीका होता है, तो ये होता है फॉर्मल लेटर लिखने का तरीका, ठीक है, जो कि मैंने पूरा बेसिक से समझाया, ये तरीका मैंने समझाया कि इस प्रकार से तुम्हें लिखना है, ठीक है। तो मेरे राइटिंग पर मत जाना, बहुत ही जल्द हम टॉपर्स के हैंड राइटिंग में आपको एक प्रॉपर तरीके से लिख के भिजवा देंगे, वहाँ पे आप इसी चैनल पे देख लेना। अगर अच्छा लगा वीडियो, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you so much, love you all, जय हिंद।